हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम देखेंगे Boat and stream के क्वेश्चन, इसको कैसे सॉल्व करते हैं। ये भी इसी का पार्ट है, टाइम स्पीड डिस्टेंस का ही सेम ही चीज़ है। जो चीज़ें हैं इसमें वो अब हम सीखते हैं। तो सबसे पहले अगर हम ये देख लें कि मान लेते हैं ये नदी है, ये नदी तो नहीं है, मान लेते हैं, तो इस नदी की डायरेक्शन क्या होगी, ऊपर से नीचे ही आती है ना कोई चीज़ तो। तो ये रही हमारी नदी की डायरेक्शन, इसको हम कहते हैं सी, यानी कि करंट की क्या डायरेक्शन है। करंट मतलब ये जो धारा है इसको हम कहते हैं करंट। और मान लेते हैं Boat है, तो Boat, ये रही Boat, इसको हम लिख देते हैं बी। अगर Boat इसी डायरेक्शन में जा रही है तो यानी कि ये कौन सी स्पीड हुई, डाउन स्ट्रीम स्पीड। डाउन स्ट्रीम मतलब नदी की स्पीड यानी करंट की स्पीड और Boat की स्पीड सेम ही डायरेक्शन में है, तो क्या हो जाएगा, डाउन स्ट्रीम। तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड क्या होगी बताइए, दोनों ऐड हो जाएगी, है ना। अब जल्दी जल्दी पहुंच रहे हैं, Boat की अपनी कुछ स्पीड तो है ही, और जो करंट है, जो नदी की डायरेक्शन है वो भी वही है, तो और भगा के ले जा रही है, तो ये तो अच्छी बात हुई। पर अगर मान लेते हैं Boat की जो स्पीड है वो इसके रिवर्स डायरेक्शन में है, तो फिर ये क्या होगा, जब ये ऊपर चल रही है अपस्ट्रीम स्पीड, तो अपस्ट्रीम में क्या होगा, इस Boat की जितनी वेलोसिटी है उसमें से इस करंट की वेलोसिटी को हम घटा देंगे, है ना। ये हमारा क्या बन जाएगा, सिंपल बेसिक इक्वेशन। करंट से मतलब करंट, इसको लिखते हैं C U R R E N T. Current से दो तीन चीज़ें याद आती हैं, एक तो वाला current, electric current, I equal to Q by T, where Q is a charge, T is a time. Current की यूनिट एम्पियर, और मेजर करने के लिए क्या लगाते हैं हम, अमीटर, जो कि लगता है सीरीज में, वोल्ट मीटर लगता है पैरेलल में। एक और करंट याद आ रहा है, शायद किशमिश को अंग्रेजी में भी यही कहते हैं, किशमिश यानी ये अपना अंगूर जो है वो सूख के बन जाता है किशमिश, that is current. Ice cream ice cream से शायद पता लगा है, ठीक है। तो हम ये Boat stream देख रहे थे, अपस्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम की हमने यहाँ पे स्पीड देख ली। तो इन दोनों को अगर हम ऐड कर दें तो क्या हो जाएगा, u प्लस डी टेढ़ा, u plus D equal to ये कट जाएगा, सी सी बचेगा सिर्फ टू बी, तो यानी बी क्या हो जाएगा, अपस्ट्रीम प्लस डाउन स्ट्रीम, या फिर ऐसे लिख लें down stream plus upstream point two. ये हमारे Boat की स्पीड हो गई अगर हमें डाउन स्ट्रीम की स्पीड और अपस्ट्रीम की स्पीड पता हो तो। अगर इन दोनों इक्वेशन को माइनस कर देते हैं तो सी की वैल्यू आ जाएगी, सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, डी माइनस यू, और इधर क्या हो जाएगा, बी से बी कट जाएगा, इधर टू सी हो जाएगा, तो सी क्या हो जाएगा हमारा, D minus U upon two, ये हमारी करंट की स्पीड आ जाएगी। तो डी से ही माइनस करेंगे क्योंकि आपको पता है कि जो डाउन स्ट्रीम स्पीड है वही ज़्यादा होगी, है ना, उसमें दोनों की स्पीड ऐड हो गई है। तो यहाँ से हमें ये दो चीज़ें पता चल गई, Boat की स्पीड कैसे आएगी और करंट की स्पीड कैसे आएगी। अब हम सॉल्व करते हैं अपने न्यूमेरिकल्स। ठीक है, in one hour a boat goes इतने kilometre along the stream. Along the stream मतलब स्ट्रीम के साथ साथ जा रही है, इसका मतलब डाउन स्ट्रीम हुआ है ना, साथ ही में जा रहे हैं। एंड 5 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से against the stream. Against the stream मतलब क्या हो गया, अपस्ट्रीम, मुश्किल हो रही है, यानी कि डायरेक्शन Boat की इधर है और करंट की डायरेक्शन इधर है, तभी तो मुश्किल हो रही है। The speed of the boat in still water is, ये सब कुछ भी लिखे कोई मतलब नहीं है, स्पीड ऑफ द Boat पूछ रहा है, यानी कि बी पूछ रहा है आपसे। बी क्या होता है, अभी तो हमने देखा down stream plus upstream upon two. Along the stream का क्या मतलब है, ये डाउन स्ट्रीम वाली स्पीड हो गई, और अगेंस्ट द स्ट्रीम का मतलब अपस्ट्रीम वाली स्पीड हो गई। जोड़ दो, ग्यारह प्लस पाँच बटा दो, that is eight, eight kilometre per hour is the correct answer. इसी तरीके से सारे क्वेश्चन कर लेते हैं। आगे क्वेश्चन देखते हैं। A boat running downstream across a distance of 16 kilometer in 2 hours, while for covering the same distance upstream it takes 4 hours. What is the speed of boat in still water? हम्म, 4 घंटे ले रही है। अच्छा, जब आप ये देख लीजिए, ये आपको वैसे आगे क्वेश्चन में आप अगर दिक्कत हो तो आप वैसे ही पता लगा सकते हैं कि देखो 16 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर की गई है, मान लेते हैं यहाँ से यहाँ चलना होगा और 2 घंटे लग रहे हैं और 4 घंटे लग रहे हैं। इसका क्या मतलब है कि जब आ रहे होंगे तो ही 2 लग रहा होगा और जब आप वापस जा रहे होंगे तो 4 लग रहा होगा। तो अगर किसी को दिक्कत है तो वो यहाँ से भी देख सकता है कि टाइम ज़्यादा लग रहा है, इसका मतलब ही है वो अपस्ट्रीम है। ठीक है, इसमें क्या कहा है इसने, a boat running downstream covers a distance of 16 kilometre in 2 hours. Time देख लेते हैं, T equal to D by S, time कितना हो रहा है 2 आवर्स, डिस्टेंस कितना है 16 किलोमीटर अपॉन में स्पीड, ये कौन सी स्पीड होगी, डाउन स्ट्रीम स्पीड, यहाँ पे हम डी लिख लेते हैं। While for covering the same distance it take 4 hours, what is the speed of the boat in the still water. अब सेम ही डिस्टेंस है, टाइम कितना लग रहा है 4, यहाँ से अपस्ट्रीम आ जाएगा, डाउन स्ट्रीम की वैल्यू क्या हो गई, डी की वैल्यू हो गई 8, यू की वैल्यू क्या हो गई 4, बी पूछा है, B is upstream plus downstream by 2, that is आठ चार बारह बाय दो is six, is the correct answer. इस तरीके से आप सारे क्वेश्चन करिए और हो जाएंगे सारे, और क्या। The speed of motor, ठीक है, इसको भी देखते हैं। The current of a stream at 1 kilometre per hour, the current of a stream at इतना, a motor boat goes 35 kilometre upstream and back to the starting point in 12 hours. ठीक है, टोटल जर्नी उसने दे दी, 12 घंटे में एक कारनामा हुआ। Speed of the motor boat in still water भी पूछा। टोटल टाइम कैसे निकालेंगे आप? अपस्ट्रीम जाने का क्या टाइम लगा होगा और डाउन स्ट्रीम जाने का क्या टाइम लगा होगा। टोटल तो ये कह रहा है कि 12 घंटे लगे, यानी T equal to D by S, और 35 किलोमीटर ये भाई साहब ऊपर गए अपस्ट्रीम वाली स्पीड से, और फिर 35 ही ये डाउन स्ट्रीम वाले स्पीड से आए होंगे। यही तो कह रहे हैं ना बेसिक। और इन्होंने क्या दिया हुआ है, करंट की स्पीड दिया हुआ है, ठीक है, यानी अपस्ट्रीम की जगह आप क्या लिख सकते हैं, Boat माइनस करंट, और डाउन स्ट्रीम का क्या मतलब है, Boat प्लस करंट। शुरू में ही तो दिखाया था ना कि अपस्ट्रीम का क्या मतलब है, Boat माइनस करंट, और डाउन स्ट्रीम का क्या मतलब है कि Boat और करंट की डायरेक्शन सेम है, इसीलिए ऐड कर देते हैं। करंट की वैल्यू दे रखी है 1, यानी यहाँ 1 लिखना चाहिए था हमें। अब इतना लिखने के बाद या तो आप इसे सॉल्व कर लीजिए, या तो एक एक ऑप्शन उठा करके देख लो, या फिर जो थोड़ा लग रहा हो कि हाँ यार ये यही लग रहा है, इसको रख के देखो, हो जाए तो ठीक है। जैसे अगर हम 8 रखते हैं तो 8 में 1 जाएगा 7, ये तो ठीक है, 5 बन जाएगा इधर, 8 1 9, 9 और 35 का कोई मज़ा ही नहीं है। 6 रख के देखते हैं, 6 रखा तो 5 और 7, हाँ ये कुछ कुछ दिख रहा है। 6 रखा तो यहाँ क्या हो गया 5, पैंतीस बाय फाइव मीन्स सेवन, और जब यहाँ पे रखा तो 7, 7 5 12, सेटिस्फाई कर गया, सॉल्व ही नहीं करना था। 6 is the correct answer. और कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। फोर्थ, फिफ्थ, फिफ्थ, फिफ्थ क्या है, अ मैन गोज डाउन, अच्छा a man goes down stream not down with a boat to some destination and returns upstream to his original place in 5 hours. ठीक है, वो नीचे गया कुछ डेस्टिनेशन पे and return upstream to his original place in 5 hours. ठीक है, यानी ऐसे गया होगा और आ गया होगा, 5 घंटे का वक्त लगा। If the speed of the boat in still water and the stream are itna and itna, the distance of the destination from the starting place is. B दे रखा है और करंट की स्पीड दे रखा है। B हमें पता है, C हमें पता है, डिस्टेंस पूछ रहा है, कोई दिक्कत थोड़ी है। 5 घंटे में काम हुआ है, क्या किया उसने, कुछ डिस्टेंस अपस्ट्रीम से जाएगा, अपस्ट्रीम का क्या मतलब है, माइनस हो जाएगा ना, फिर उतनी ही डिस्टेंस डाउन स्ट्रीम से जाएगा। समझ रहे हो ना क्या हुआ? या फिर एक लाइन और पहले की लिख दूँ, लिख देता हूँ। मान लेते हैं डिस्टेंस है क्योंकि, और यहाँ पे अपस्ट्रीम वाली स्पीड और यहाँ पे डाउन स्ट्रीम वाली स्पीड, ये दो दो डी हो गया है, इसको कैपिटल डी ले लेते हैं। डिस्टेंस को मैंने कैपिटल डी ले लिया है, तो ये डिस्टेंस बाय स्पीड से टाइम आ जाएगा, टाइम आ जाएगा, पाँच घंटे का कारनामा हुआ है। यहाँ पे बी पता है, सी पता है, जोड़ लो। बी कितना है, बी टेन है, सी कितना है, चार है। अपस्ट्रीम स्पीड क्या रख सकते हो, तो डायरेक्ट रख लो या तो यहाँ पे रख लो, कोई दिक्कत थोड़ी है। D upon B minus C कर दो, दस में चार जाएगा छः, डी अपॉन और दोनों को जोड़ दो तो चौदह, ये कितना आना चाहिए, पाँच। फिर से हम वही काम करेंगे, या तो आप इसे सॉल्व कर लीजिए या तो इनमें से देखो कि कौन सा बढ़िया आदमी लग रहा है जो पसंद आ जाए। सोलह, सोलह से दिख तो नहीं रहा है। अच्छा जब सॉल्व भी कर लेते हैं फिर, है ना। हम्म, ये कुछ बनेगा अट्ठारह, अट्ठारह में यहाँ तीन आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे दो तो आएगा ही नहीं, इसलिए पाँच होगा नहीं। इक्कीस देखते हैं, इक्कीस बाई छः, थ्री से जाएगा, सेवन बाई टू प्लस इक्कीस रखा, सेवन थ्री जा सेवन टू जा दस बाई टू इस पाँच, ठीक है, इक्कीस सेटिस्फाई कर गया, इक्कीस इज द करेक्ट आंसर। ये तो सिंपल सॉल्व करना है, उसमें तो या तो सॉल्व कर लो या तो उठा उठा के रख लो, whatever you feel comfortable. A man swims downstream बहत्तर किलोमीटर एंड अपस्ट्रीम पैंतालीस किलोमीटर टेकिंग नौ आवर्स ईच टाइम, ठीक है। What is the speed of the current, speed of the current बतानी है, ठीक है। डाउन स्ट्रीम जब गया होगा, डाउन स्ट्रीम की स्पीड कैसे आती है, फिर से आप देखिए, दोनों की स्पीड को हम जोड़ देंगे। अपस्ट्रीम कैसे आती है, दोनों की स्पीड को हम घटा देंगे। तो कवि क्या कह रहा है, अ मैन स्विम्स डाउन स्ट्रीम बहत्तर किलोमीटर इन नौ आवर्स, ठीक है। डाउन स्ट्रीम जाने में इसकी स्पीड हम निकाल सकते हैं ना, सेवेंटी टू बाई नाइन यानी कि एट डाउन स्ट्रीम की स्पीड हो गई। और जब अपस्ट्रीम गया तो बहत्तर किलोमीटर ही गया, लेकिन सॉरी अपस्ट्रीम पैंतालीस ही गया, नौ घंटे लगाया तो फाइव। तो आपको अपस्ट्रीम पता है, डाउन स्ट्रीम पता है, आपको निकालना क्या है, करंट। सी कैसे आता है, B minus C upon two, ऐसे ही आता है, आठ में पाँच जाएगा अपॉन टू, दैट इज डेढ़, डेढ़ इज द करेक्ट आंसर। इसके आंसर कहाँ है, अगर हम मिला लें, पर क्या मिलाएं, सब सही आ रहा होगा, चार, ठीक है। अब हम आगे कुछ क्वेश्चन और कर लेते हैं।
A man's speed with the current is इतना। विद द करंट बोल रहा है, इसका क्या मतलब है? ये अलग-अलग भाषा से आपको गुमराह करने की कोशिश करेगा, लेकिन आपको होना नहीं है क्योंकि आप पढ़े लिखे हैं, आपको पता है अलोंग द स्ट्रीम का क्या मतलब होता है। विद द करंट जा रहा है ये आदमी, with the current means down stream speed दे रखी है ना पंद्रह, एंड अबे यार and speed of the current is, अच्छा और सी की वैल्यू दे रखा है, बोल रहा है man speed against the current. Against the current का क्या मतलब? अपस्ट्रीम पूछ रहा है, बता देंगे। और डाउन स्ट्रीम होता क्या है वैसे? बी प्लस सी है ना, जुड़ जाती है। और करंट की खुद ही दे रखा है ढाई, यहाँ पे ढाई डाल दो, बी कितना हो जाएगा? हम्म, साढ़े बारह। बी पता, सी पता, अपस्ट्रीम निकाल दो। अपस्ट्रीम क्या होता है? माइनस हो जाता है बी में से। अब यार ये स्टार्टिंग के ही तो चार फॉर्मूले दिखाए थे ना, ये वही वाले हैं कि downstream is B plus C, upstream is B minus C. अगर यही याद रखो तो खुद ही निकल आएगा ऐड करके और एक बार सब्ट्रैक्ट करके, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। तो साढ़े बारह में से ढाई माइनस कर देते हैं, दस इज द आंसर, क्योंकि इसने पूछा ही क्या है, against the current which means upstream velocity. A man takes, छोटा करो, a man takes twice as long to row a distance against the stream as to row the same distance in favor of the stream. किसमें ज़्यादा वक्त लगेगा? ये अंग्रेजी थोड़ी अलग सी है लेकिन ठीक है, समझ तो आ ही रहा है ना कि टाइम किसमें ज़्यादा लगेगा। अपस्ट्रीम में ज़्यादा लगेगा क्योंकि हमें चढ़ना है तो मुश्किलें होंगी, तो यानी अपस्ट्रीम में जितना टाइम लग रहा है, डाउनस्ट्रीम में जितना टाइम लग रहा है, क्या ये बराबर है? नहीं, दुगना है। कौन दुगना है? अपस्ट्रीम में ज़्यादा टाइम लग रहा है, डाउनस्ट्रीम में कम लग रहा है, तो उसको मल्टीप्लाई कर देंगे, दोनों का टाइम बराबर आ जाएगा, है ना। ये तो जैसे देख के अगर कई बार इंग्लिश में दिक्कत हो तो ऐसे कॉमन सेंस लगा के हम कर सकते हैं। A man takes twice as long as to row distance against the stream as to row the same distance in favor of the stream. हम्म, ठीक है, अब ठीक हो गया। The ratio of the speed of the boat and the stream, B is to C का ratio we have to find. Hmm, a man takes time. Time क्या होता है? Distance upon speed. Distance upon upstream वाली स्पीड ले लो, अपस्ट्रीम वाली स्पीड ले सकते हैं ना, और यहाँ पे डिस्टेंस अपॉन डाउनस्ट्रीम वाली स्पीड ले लो। ये, ये कट गया, बचा क्या? हम्म, D equal to two U, D equal to two U, ठीक है। डाउन स्ट्रीम स्पीड का क्या मतलब है? दोनों जोड़ दो, बी प्लस सी। अपस्ट्रीम का क्या मतलब है? Boat में से करंट को माइनस कर दो। Solve and get the answer. B plus C equals to two B minus two C. B को उधर भेजते हैं, उसको उधर भेजते हैं, three C equal to B. अच्छा ध्यान रखना, बी इज टू सी पूछा है या सी इज टू वन पूछा है? अरे सी इज टू बी पूछा है। Boat एंड द स्ट्रीम यानी बी इज टू सी।
बी बाई सी क्या हो जाएगा, ये नीचे आ जा, थ्री इज टू वन। अच्छा यहाँ ऑप्शन में वन इज टू थ्री दिया नहीं है तो और आसान हो गया, लेकिन अगर वहाँ पे आपको, हम्म, three is to one, one is to three दोनों हो तो एक बार ध्यान से थोड़ा देखना पड़ेगा आपको क्या रेशियो पूछा है। हम्म, आगे एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं। A motor boat whose speed in, in 15 kilometre hour in still water goes 30 kilometre downstream and comes back in a total of साढ़े चार घंटे। The speed of the stream is. A motor boat whose speed in इतने किलोमीटर इन स्टिल वाटर, ठीक है, बी दे रखा है इन स्टिल वाटर, यानी सिर्फ बी, ना अपस्ट्रीम ना डाउनस्ट्रीम। बी इज 15, तीस किलोमीटर जाती है, तीस किलोमीटर आती है और टोटल वक्त इतना लगता है, कितना, साढ़े चार। साढ़े चार मतलब नाइन बाई टू लिख दूँ, नहीं ऐसे कर सकते हैं, थर्टी बाई सिक्सटी, इसको काटा वन बाई टू, फोर टू जा eight plus one upon two, that is nine by two. Time is distance by speed. Distance कितना लग रहा है, थर्टी किलोमीटर। डिस्टेंस बदल थोड़ी ना जाएगी, जितना जाएगा आदमी उतना ही आएगा। अबे सब क्या हो रहा है यार। डिस्टेंस अपॉन अपस्ट्रीम की हम यू लेते हैं और डाउन स्ट्रीम के लिए डी ले लो। यही कहानी कह रही है हमें। और जब आप ऐसे न्यूमेरिकल और सॉल्व कर लेंगे तो आपको दिखेगा कि जैसे मान लो साढ़े चार घंटे का टाइम है ना, तो साढ़े चार से क्या होगा कि आपको पता लग जाएगा कि देखो या तो ये डेढ़ होगा और ये तीन होगा, है ना, फिर साढ़े चार हो जाएगा, या तो ये दो, दो होगा और ये ढाई होगा तो साढ़े चार हो जाएगा। तो इस बात को मद्देनज़र रखते हुए भी अब आप ऑप्शन को चूज़ और होशियारी से कर सकते हैं, जिससे कि हमारा काम और आसान हो जाएगा। क्योंकि कभी-कभी हमें पता लग जाता है कि यार ये ऐसा है कि ये तीन बन जाए और ये डेढ़ बन जाए, तो तीन और डेढ़ साढ़े चार में काम हो जाएगा हमारा, है ना। कई बार नहीं भी बनता है, हो सकता है फलाना प्लस फलाना जोड़े, पर मोस्टली सेटिस्फाई कर जाता है। अब इसको सॉल्व करना है, सॉल्व कर लो यार। फुल स्पीड इज इतना, बी की वैल्यू दिया हुआ है ना, स्पीड सी पूछा है, बी गिवन है, तो ठीक है करते हैं और क्या। अपस्ट्रीम की जगह हम क्या लिख सकते हैं, फिफ्टीन माइनस सी, और डाउन स्ट्रीम का क्या मतलब है, फिफ्टीन प्लस सी। अब यहाँ पे सी की वैल्यू ऐसे उठा उठा के डालो, मान लो यहाँ चार रखा तो मज़ा नहीं आया, ग्यारह बन गया, पाँच रखो थोड़ा मज़ा आ रहा है, तीस बाय दस बन जाएगा, यानी कि ये तीन बन जाएगा। यहाँ पाँच आपने रखा तो बीस हो गया, तो कट गया, zero three by two is डेढ़, तो ये देखो ये सेटिस्फाई कर रहा है, तो सी की वैल्यू हमारी फाइव हो जाएगी। नाइन का answer, answer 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 nine is B. हाँ ठीक है, ठीक है, एक दो क्वेश्चन और करते हैं, बाकी अब करने की जरूरत खैर नहीं है। What is the ratio between, ये तो अभी किया हुआ है, वैसे ही क्वेश्चन है। तो ऐसे ही आप क्वेश्चन करिए और इस तरीके से सॉल्व करिए बाकी क्वेश्चंस, या शायद इसका पार्ट टू भी ले आऊँ जिसमें हम बचे हुए क्वेश्चंस देख लेंगे। Have a good day, thank you, bye, take care.